हमीरपुर शहर के साथ सटे हुए गांव लाहलडी के वाशिंदों ने एकता का ऐसा प्रमाण दिया है जिसे देखकर हर कोई दंग रह गया है। गांव वासियों के प्रयास से न केवल आवारा पशुओं बल्कि बंदरों की समस्या से निजात मिली है और खेतीबाड़ी भी सुरक्षित हुई है। सरकारी स्कीम सोलर फेंसिंग के फेल होने के बाद आवारा पशुओं से परेशान लाहलडी गांव के लोगों ने जनसहयोग से सौ घरों से पांच लाख रुपए की राशि इकट्ठा करके पूरे गांव में खेतों की बाड़बंदी की है, जिस कारण लंबे समय से परेशानी झेल रहे ग्रामीणों को आवारा पशुओं की समस्या से छुटकारा मिला है। आपको बता दें कि आवारा पशुओं से लाहलडी गांव की खेतीबाड़ी पूरी तरह से प्रभावित हो रही थी और जाइका प्रोजेक्ट के तहत भी गांव में लोग आधुनिक तरीके से खेतीबाड़ी के साथ सब्जी उत्पादन कर रहे हैं, लेकिन आवारा पशु इसमें उलझन बने हुए थे। हालांकि कुछ लोगों ने सरकारी स्कीम के तहत सोलर फेंसिंग भी खेतों में करवाई थी, लेकिन स्कीम कारगर साबित न होने पर मजबूरन ग्रामीणों ने पाँच लाख इकट्ठा करके खुद ही तीन हजार मीटर कटीली तार लगाने का निर्णय लिया और इसके चलते ही पूरे गांव के चारों ओर कटीली तार बंदी की गई, जिससे आवारा पशुओं के साथ बंदरों से भी छुटकारा मिला है। ग्रामीणों ने बताया कि गांव में आवारा पशुओं की परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और आए दिन पशु पूरी फसल को बर्बाद कर रहे थे, जिसके चलते ही समस्या से निपटने के लिए एक कमेटी बनाकर हर घर से जमीन के हिसाब से पैसे इकट्ठे किए और आज कटीली बाड़बंदी से समस्या का हल हुआ है। ग्रामीणों ने कहा कि इस तरह लाखों रुपए खर्च करके समस्या का समाधान ग्रामीणों ने स्वयं निकाला तो इसके लिए सरकार की ओर से कोई सहयोग नहीं मिला है। उन्होंने मांग की है कि कटीली तार लगाने के लिए भी सरकार की ओर से सहयोग मिलना चाहिए।
इसके लिए हम नवंबर से तैयारी कर रहे थे। जैसे पहले तो घर घर गए हम और घर घर से जैसे लोग अपने गांव वासियों को इकट्ठा किया हमने और जो जिसकी ज़मीन कम थी उसके लिए तीन हज़ार, किसी के लिए जैसे थोड़ी ज़्यादा ज़मीन वाले हैं तो उसके लिए पाँच हज़ार, इस तरह हमने पैसे इकट्ठे किए। और साथ में ही इस तरह हमारे कुल जो है लगभग पाँच लाख इकट्ठे हो गए और जिसके कारण ही हम जो बाड़ है उसका काम सुचारू रूप से शुरू कर सके हम। और उसके बाद जो भी है, जैसे अब पशु हैं, जैसे इधर से दसड़का से आ जाते थे या फिर या बाईपास से, तो इधर उधर से पशु घुस जाते थे हमारे गांव में। अब वो पशु घुस नहीं पा रहे हैं और उनके प्रवेश ना होने के कारण हमारी फसलें जो हैं वो बच पा रही हैं और उसी कारण जो भी है फसल हमारी वो बढ़िया तरीके से चल पा रही है।
बाड़बंदी किया हुआ है अभी कांटे वाली तार का, इसका हमें बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है। पहले तो बहुत नुकसान होता था, पशु पूरी फसल को खा जाते थे, चारा भी नहीं मिलता था हमें, चारा भी सब खा जाते थे, बहुत मुश्किल थी। लेकिन अभी हमें बहुत फ़ायदा हुआ है क्योंकि इस, ये इसका रिजल्ट इतना अच्छा है, ये गवर्नमेंट को भी ये तार लगाना चाहिए ताकि इससे फ़ायदा मिले सभी को।
जो कंडीले तार हुए इससे क्या फ़ायदा और क्या हम डिमांड करते हैं?
इससे हमारे को बहुत फ़ायदा हुआ है। अगर सरकार हमारे लिए थोड़ा सहयोग करेगी तो मतलब कंटीली तार लगाई जाए, बाकी दूसरी सोलर इससे कोई फ़ायदा नहीं है हमारे को। बाकी अभी फसलों को काफ़ी ये है मतलब लोगों को, किसानों को काफ़ी राहत मिली है इस चीज़ के बारे में। बाकी बाकी सब ठीक।
आपको बता दें कि लाहलडी गाँव नगर परिषद एरिया के वार्ड नंबर 11 के तहत आता है और गाँव के बीचों बीच में बाईपास भी गुजरता है और सड़क साथ लगने के कारण आवारा पशुओं की समस्या ज़्यादा बढ़ गई थी। अब ग्रामीणों के अथक प्रयासों से किए गई तारबंदी से आवारा पशुओं की समस्या से निजात मिली है।